जी हाँ, आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। आप अगर वाटर आर ओ या वाटर प्लांट का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे वाटर आर ओ या वाटर प्लांट डालने के लिए आपको कौन कौन सा गवर्नमेंट लाइसेंस की आवश्यकता होगी, वो लाइसेंस अप्लाई करने के लिए आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, वो लाइसेंस आपको कैसे प्राप्त होगा, कितना दिन में प्राप्त होगा और कितना पैसा लगेगा। तो आप अगर जैसे आर ओ जो बीस लीटर का कैन होता है ना, जो आप ऑफिस, घर, कॉलेज में देते हो, जो बीस लीटर का आर ओ होता है, उसके लिए कौन सा बिजनेस लाइसेंस लगेगा डिटेल्स में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी हमारा इंडिया में आर ओ का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है क्योंकि प्योर वाटर बहुत कम एरिया में मिलता है, इसीलिए ज्यादातर लोग घर, ऑफिस, स्कूल, कॉलेज में आर ओ ऑर्डर करते हैं जो बीस लीटर का कैन होता है। और वो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पहले जो आपको लाइसेंस लगेगी उसका नाम है F S S A I food licence. ये food safety standard authority of India के तरफ से ये इशू होती है। उसका मिनिमम वैलिडिटी एक साल होती है और मैक्सिमम वैलिडिटी पांच साल के लिए होती है। और वो आप जितने साल के लिए अप्लाई करोगे उतने साल के लिए आपको ये लाइसेंस प्राप्त होती है और ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस है। अभी हम चलते हैं नंबर सेकंड। नंबर सेकंड में जो लाइसेंस लगती है उसका नाम है M S M E Udyam registration. ये लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है। आपको एक बार अप्लाई करेंगे, इसका वैलिडिटी लाइफ टाइम के लिए होता है, उसका कोई रिन्यूअल करने की आवश्यकता नहीं होती है। अभी हम चलते हैं नंबर थ्री। नंबर थ्री पे जो लाइसेंस लगती है उसका नाम है Trade License. पहला जो लाइसेंस मैंने आपको बताया वो था सेंट्रल गवर्नमेंट का licence, food licence and M S M E Udyam registration. लेकिन ये जो Trade License है ये आपका स्टेट गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से प्राप्त होती है। तो ये एक Trade License जो है ये स्टेट गवर्नमेंट का लाइसेंस है। आपका जो भी स्टेट है उस गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से आपको ये लाइसेंस प्राप्त होगा। और सभी स्टेट का अलग अलग रूल है। किसी स्टेट के लिए ये एक साल के लिए आपको प्राप्त होता है, कहाँ पे ये तीन साल, कहाँ पे ये पांच साल और कहाँ पे ये लाइफ टाइम के लिए भी मिलता है। तो स्क्रीन पे जो नंबर शो कर रहा है उस पर कॉन्टेक्ट कीजिए, हमारे टीम के साथ डिटेल्स में बातचीत कीजिए, हम आपको बता देंगे आपका स्टेट लाइसेंस का वैलिडिटी कितने साल तक है। ठीक है, अभी हम चलते हैं नंबर फोर्थ। नंबर फोर्थ पे जो लाइसेंस लगती है उसको बोलते हैं labour license. आपका जो आर ओ प्लांट या जो वाटर प्लांट पे टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितना लेबर काम करते हैं उसका रजिस्ट्रेशन को बोला जाता है labour license. और ये जो labour license है ये भी आपका स्टेट गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से ही बनती है और ये आपका स्टेट गवर्नमेंट का लाइसेंस है।
अभी हम चलते हैं नंबर फाइव। नंबर फाइव पे जो लाइसेंस है उसका नाम है G S T registration. G S T registration का फुल फॉर्म है good and service tax. G S T registration fifty percent central का और फिफ्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट का होता है। आप जब भी जीएसटी फाइलिंग करोगे फिफ्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट को, फिफ्टी परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को जाती है। और आपको जीएसटी फाइलिंग आपको महीना में एक बार, नहीं तो क्वार्टरली, क्वार्टरली का मतलब है तीन महीना में एक बार करना पड़ता है। अभी हम चलते हैं और ये जो पांच लाइसेंस में बताया ये आपको लेना ही लेना है। ये पांच लाइसेंस आप नहीं लोगे तो ये बिजनेस आप स्टार्ट नहीं कर सकते। और भी कुछ लाइसेंस है जैसे I S O certification नौ हजार एक दो हजार पंद्रह, ये क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए होता है। आप जो भी वाटर देते हो वो प्योरिटी के लिए ये लाइसेंस होता है। उसके साथ साथ आपको पोल्यूशन सर्टिफिकेट भी बहुत सारे स्टेट पे मैंडेटरी है, पोल्यूशन सर्टिफिकेट भी लेना होता है। और ट्रेडमार्क भी आप ले सकते हो, जैसे आपका ब्रांड नेम को कोई कॉपी ना कर पाए। तो इसमें आपको कोई भी लाइसेंस की आवश्यकता हो तो स्क्रीन पे जो नंबर शो कर रहा है उस पर कांटेक्ट कीजिए, हमारे टीम के साथ डिटेल्स में बातचीत कीजिए, हम आपका डॉक्यूमेंट लेंगे और अप्लाई करा के आपको लाइसेंस भी दे देंगे। आपको कोई भी सरकारी ऑफिस जाने की आवश्यकता नहीं है, घर बैठे ही ये सभी लाइसेंस आपको प्राप्त हो जाएगी। अभी हम चलते हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या देनी पड़ेगी। डॉक्यूमेंट में देखिए जो ओनर होंगे, ओनर का Aadhaar card, PAN card, passport size photo देना पड़ेगा। उसके साथ साथ जो आप प्लांट डालोगे वाटर प्लांट, वो अगर आपका खुद का जमीन पे है तो प्रॉपर्टी टैक्स का बिल नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी बिल देने से हो जाएगा। अगर वो रेंट पे है तो रेंटल एग्रीमेंट लगेगा। और कभी कभी आपको वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट की भी आवश्यकता होती है। तो देर किस बात की, स्क्रीन पे जो नंबर शो कर रहा है उस पर कांटेक्ट कीजिए, हमारे टीम के साथ डिटेल्स में बातचीत कीजिए और घर बैठे ही आपका वाटर या आर ओ का लाइसेंस प्राप्त कीजिए। नीचे अगर आपका कुछ भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है, आप कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारा ये यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपका फ्रेंड या फैमिली में कोई भी अगर वाटर रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं तो इस वीडियो को उनको जरूर शेयर कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.